परिवार का आंदोलन जो है उसकी ये गांधी जयंती से जो सात दिवसीय सप्ताह युवा प्रकोष्ठ भोपाल के तत्वावधान में संपादित हो रहा है, gaytree धाम sendhwa के द्वारा जो शांतिकुंज हरिद्वार का रचनात्मक केंद्र है। आइए भाइयों बहनों, हम सब मिल करके परम आराध्य सत्ता का स्मरण करें। वेद मंत्र, गायत्री मंत्र हमारे साथ एक साथ एक स्वर में। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। प्राण और प्रकाश शरीर में उपस्थित परम आराध्य सत्ता सर्वदेवमयी गौ माता के चरणों में अखंड चरणवंदन। आप सभी जिज्ञासु भाई बहनों, भाई मोहित जी और उनकी पूरी टीम को गुरुदेव माता जी ने जिस कार्य के लिए चुना है, ये बहुत ही अभिनंदनीय अनुकरणीय प्रयास है। भाइयों बहनों, ये निश्चित समझना कि नर्तन का जब चोला मिलता है इस पंच महाभूतों की प्रकृति के द्वारा, तो हम अपने जीवन में इस पूरे ब्रह्मांड की वो सारी कलाकृतियाँ, वो सारी खूबियाँ, वो सारी सामर्थ्य, वो सारी अपने जीवन में लेकर के आते हैं। लेकिन जिंदगी के संग्राम में जब मनुष्य धरातल पे उतरता है और जीवन के इस महायुद्ध में उसके सामने कई प्रकार के उतार चढ़ाव आते हैं, जय और पराजय के, लाभ और हानि के, मिलने और बिछुड़ने के, जीवन के कई न कई लक्ष्य से आदमी अपने आप को जब विमुख देखता है तो कहीं नशे की ओर इसलिए वो उन्मुख होता है कि उसके जीवन की मानसिक स्थिति को वो कहीं न कहीं मदहोश बेहोश करना चाहता है। हमारे ऋषि कहते हैं मन और मस्तिष्क उतना ही पुराना है जितना ही चंद्रमा और सूर्य और पृथ्वी और आकाश और ये पानी और ये संपूर्ण ब्रह्मांड की महाशक्तियाँ। ये मान करके चलना कि हमारे मस्तिष्क में चौंतीस केंद्र होते हैं। इसमें हंसने के, बोलने के, रोने के, पहचानने के, याद करने के, गम को मिटाने को और अति खुशी को पचाने के। आपने देखा होगा कई बार व्यक्ति के नशे के कारणों में कोई आदमी कहता है कि मुझे बहुत गम है, मुझे बहुत दुख है, मेरी पत्नी चले गई, मेरा बेटा चले गया, मेरे व्यापार में घाटा लग गया, मेरा अपना मकान चले गया, जमीन चले गई, नौकरी चले गई, प्राकृतिक आपदा में अमुक संपत्ति का नुकसान हो गया। न जाने उसके जीवन में कई प्रकार के प्रश्न होते हैं। आज की युवा पीढ़ी को स्कूल में नंबर कम आ गए, मित्र का कहीं साथ छूट गया, कहीं अपने जीवन में किसी से फ्रेंडशिप चल रही थी उसके साथ कोई विवाद हो गया, न जाने कितने प्रकार के हमारी समस्याएँ हो सकती है। लेकिन याद रखना, जो हम आपको समाधान देने जा रहे हैं, ये समाधान आपको भीतर से मन्नू बनाएँगे, भीतर से इच्छा शक्ति को, मन की दृढ़ता को, और आपके मस्तिष्क में अंतर्स्रावित ग्रंथियाँ जो कुदरत ने, प्रकृति ने दे रखी है, हर बीमारी से, हर परिस्थिति से लड़ने की सामर्थ्य नशे में नहीं होती है, व्यक्ति के दिमाग में होती है, व्यक्ति की विचार शक्ति में होती है। और हम आज वैकल्पिक चिकित्सा के माध्यम से आपको अपने मस्तिष्क को, अपनी अंतर्स्रावित ग्रंथियों को, अपनी जो प्रतिरक्षा तंत्र प्रकृति माता ने जो अपने जीवन में दे रखा है, उसे सक्रिय, बलिष्ठ और स्वस्थ करने के और हर मोर्चे पर आप योद्धा की तरह लड़ सकें, ऐसी दृढ़ता आपके जीवन में जागृत हो, ऐसे प्रयोगों के माध्यम से आपको आपके जीवन के समर में ऊंचा उठने के कुछ उपाय बताएँगे। चाहे आपके जीवन में बीमारियों ने घेरा हो, चाहे आपको पौरुष शक्ति कमजोर होकर के आपकी शारीरिक, मानसिक और आत्मिक शक्ति खोखली नजर आ रही है, चाहे आप आर्थिक परेशानी में हो, चाहे आपका बिछड़ा हुआ परिवार वियोग में चले गया हो, चाहे आपके शरीर के अंदर की रुग्णता की लाचारी आपको कहीं नशे की गिरफ्त में ले जा रही है, चाहे आपके जीवन का कोई वैचारिक द्वंद्व जो आपके मस्तिष्क में बार-बार गुजरते रहता है, बार-बार उसकी याद में आप भटकते रहते हैं, उन सभी समस्याओं से मुक्ति दिलाने के हमारे पास ऋषियों ने उपाय बनाए हैं। सबसे पहले दो उपाय मैं आपको विचार क्रांति के बताता हूँ। वेदमूर्ति तपोनिष्ठ पंडित श्री राम शर्मा आचार्य जी ने सबसे पहले मनुष्य के जीवन में दो बातें बताई है, दृढ़ संकल्प शक्ति, दृढ़ इच्छा शक्ति। आदमी के जीवन में ये दो ऐसी चीजें हैं, यदि व्यक्ति दृढ़ संकल्पित होता है वो दृढ़ इच्छा शक्ति के साथ यदि अपने जीवन को अपने केंद्र में स्थापित होकर के अपने मन और आत्मशक्ति पर पूरा भरोसा करके अपने जीवन के संकल्पों को पूरा और अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ने के लिए यदि कहीं पुरुषार्थ करता है तो निश्चित समझना कि परिणाम जो भी मिलता है, दो ही तो परिणाम है, जय और पराजय, लाभ और हानि, मिलना और बिछुड़ना। हमारे जीवन के इन परिणामों को हम उपलब्धि मान लेते हैं, जबकि हमारा ऋषि कहता है कि जीवन के किसी भी कर्म क्षेत्र में जीवन के जन्म लेने से लगा करके मृत्यु तक जो भी हम अपने जीवन में उत्तरदायित्व और कर्तव्य करते हैं, इनमें हमारे जीवन की उपलब्धियां ये नहीं है जो आज मिल गया या नहीं मिला, इसमें हम रुक जाते हैं, इस पर हम चिंतन करने लग जाते हैं। ये तो एक पुरुषार्थ का, एक कालखंड का एक छोटा सा समय था जिसको हमने किसी कार्य के लिए नियोजित किया। इसके कोई दो परिणाम में से एक परिणाम मिलना था, या तो लाभ होना था या हानि होना था, या सफलता मिलना थी या असफलता मिलना थी, मान मिलना था, अपमान मिलना था, लेकिन हमने इसको जीवन की उपलब्धि मान ली। हमारा ऋषि कहता है और गीता भी कहती है कि सच्चा कर्मयोगी पुरुष अपने जीवन के किसी भी कर्म को, किसी भी पुरुषार्थ को जीवन की अंतिम सांस के युद्ध तक उपलब्धि में या परिणाम में स्वयं प्रभावित नहीं होता है। जब हम स्वयं प्रभावित हो जाते हैं किसी से भी, किसी भी परिस्थिति से, तो परिस्थिति हमारे जीवन में हमारी मन स्थिति को खोखला कर देती है। इसीलिए हमारा ऋषि कहता है कि मन स्थिति बदलते ही परिस्थितियां बदलने लग जाती है। मन स्थिति की दृढ़ता ही परिस्थितियों के ऊपर आपकी इच्छा शक्ति को, आपके संकल्प शक्ति को, आपके पुरुषार्थ शक्ति को, आपके जीवन की प्रतिभा को नियोजित करने का हौसला देती है। और इसी हौसले को जगाने के लिए आयुर्वेद की, प्राकृतिक चिकित्सा की, पंचगव्य चिकित्सा की और प्राणिक हीलिंग की और अपने दैनंदिनी जीवन में हम कैसे स्वस्थ रह सकते हैं, इस वैकल्पिक चिकित्सा के माध्यम से आपको सारे सूत्र बताएंगे। एक बार जरा आप सोच के देखिए मित्रों, जिस संसार में हमने जन्म लिया होगा उस दिन हमारी माता को कितनी खुशी होगी जिस दिन हमने उसके गर्भ में पहली सांस ली होगी और नौ माह नौ दिन का कष्ट उठा के उस माता ने धरती पे जन्म दिया। लेकिन आज वो एक शराबी पुत्र की माँ, एक नशा करने वाले की माँ, एक नशा करने वाले का पिता, एक नशा करने वाले की बहन, एक नशा करने वाले की पत्नी, एक नशा करने वाले का पिता पुत्र। अब आप सोच के देखिए क्या बीतती होगी उनके मन पर। सामाजिक प्रतिष्ठा को यदि ले आप, अपने व्यक्तिगत जीवन की आर्थिक स्थिति को ले आप, यदि अपने परिवार में अपने प्रभाव को यदि हम खड़ा करके देखें तो हम अपने बच्चों को कुछ समझाने लायक, कुछ कहने लायक, या समाज में अपनी जाति की, अपने पद की, अपने परिवार की और अपने जीवन में जो भी कुछ हमारे पास परमात्मा ने अकल, समझ, विभूति, प्रतिभा दिया है, इन सबके ऊपर ये एक ऐसी चीज़ है नशा, जो उसके ऊपर ऐसी चादर डाल चुका है जो किसी के लिए अभिनंदनी, अनुकरणी या किसी के लिए आदरणीय और किसी के लिए आदर्शों का पात्र नहीं बनता है। तो हमारा ऋषि कहता है नशा मुक्त जीवन संसार का वो प्रतिमा होती है जिसे भगवान के बाद देवता की उपमा दिया गया है। अच्छा, अक्सर आपने देखा होगा सज्जन पुरुषों को लोग देव पुरुष कहते हैं, भला इंसान कहते हैं, समझदार व्यक्ति कहते हैं। और आज के समय में अधिकांश पढ़े लिखे लोग, अधिकांश बड़े पदों पर पदासीन होकर के बड़े बड़े राजनीतिज्ञ को, बड़े बड़े अपने जीवन में पद प्रतिष्ठा का नाम लेकर के चलने वाले लोग जब इससे प्रभावित दिखते हैं तो हम आपके साथ में, हमारे नेतृत्व में पलने वाले या हमारे साथ में रहने वाले लोग जरा सोच के देखिए क्या सीखते होंगे। जरूर हमारा सम्मान नहीं करते होंगे, जरूर हमारा अनादर करते होंगे और वो मानसिक रूप से हमें आत्मग्लानि, आत्मकुंठा, हीनता, दीनता के भाव अपने अंदर पैदा करते हैं। एक बार नशे की तत लग जाती है तो फिर उसके साथ एक शब्द जुड़ जाता है, आदत। बोले आदत का लाचार व्यक्ति है, ये भी छोड़ना चाहता है। हमारे संपर्क में विगत 35 वर्षों में पिचहत्तर हजार लोगों के हमने तो शराब छुड़ाई है यहाँ आकर के, और 3 लाख से अधिक लोगों का गुटखा, पाउच, शराब, सिगरेट छुड़ाई है। एक हैदराबाद से बहन आई थी जो चेन स्मोकर थे, और आप लोग आश्चर्य करेंगे, मतलब एक ऐसी सिगरेट जिसकी कीमत 60-70 रुपए से अधिक होगी, और वो एक बक्सा लेकर के आई थी, गेट पे जमा करा लिया। हमारे गेट के अंदर आते ही सारी नशीली चीजें जमा हो जाती हैं। उस बहन का भाई भी प्रोफेसर और बहन भी प्रोफेसर, लेकिन उसकी सिगरेट की शुरुआत कैसे हुई, बड़ा मार्मिक प्रसंग है। उसने अपने पिताजी से कहा कि मुझे 10वीं में बहुत अच्छा रिजल्ट मिला और मेरी स्कूल की तरफ से मुझे कुछ बख्शिश मिला है, क्या कर लूं मैं? पिताजी मिलिट्री में थे, थोड़ी देर मुस्कुराते रहे, क्या करेगी क्या करेगी। बोले मेरी इच्छा में सिगरेट पी लूं क्या? पिताजी ने सोचा होगा कि बच्ची पूछ रही मजाक में, बोले जा तेरी इच्छा पी ले। अब आप सोच के देखिए, उसने कोई गम में नहीं पिया, कोई गरीबी में नहीं पिया, कोई हार में नहीं पिया, उसके जीवन में एक अति खुशी थी। उस अति खुशी के अतिरेक में आकर के, उत्साह में आकर के जो उसने पहला कस मारा था, उस बहन का कहना है इसके चलते आज मेरी 45 साल की उम्र हो गई, मैं कॉलेज में प्रोफेसर हूँ, लेकिन चैन स्मोकर हूँ। उसकी उंगलियां काली हो गई, होठ काले हो गए। और आप आश्चर्य करेंगे, उसको जब हम लोगों ने यहाँ शिविर में, जो अभी मैं आपको प्रयोग बताने जा रहा हूँ, ऐसे चैन स्मोकर लोगों को भी हमने नशे से मुक्त कराया है। आइए अब हम कुछ प्रयोग करने वाले हैं जो बड़े अद्भुत और दिव्य प्रयोग है, जिसे जान करके सुन करके आपको भी बहुत आश्चर्य होगा, जिसे समझ करके आपके पूरे परिवार को, रिश्तेदारों को आप इससे जोड़ सकते हैं। मैं सबसे पहले आपको प्रयोग कराने जा रहा हूं कि नशा करने वाले के जीवन में सबसे पहले जो विजाती तत्व अमोनिया के रूप में जो टॉक्सिक इकट्ठा हो जाते हैं, तो वह अब हमारे जीवन की एक भूख बन जाता है नशा, एक हमारे शरीर के अंदर की वो आवश्यकता बन जाता है नशा। चाहे वो नींद के लिए लेता हो, चाहे अपने गम को मिटाने के लिए लेता हो, चाहे अपने जीवन के इंद्रियों के थकान को दूर करने के लिए लेता हो। कई बार लोग बोलते हैं कि साहब हम दिन भर काम करते हैं, हम थक जाते हैं, तो शाम को थोड़ी पी लेते हैं, थोड़ा काम करते करते थक जाते हैं, थोड़ा पाउच गुटखा तंबाकू खा लेते हैं, या थोड़ा सा गांजा या भांग इसमें ब्राउन शुगर ले लेते हैं, अच्छा लगता है। लेकिन आप मान करके चलना कि जिस प्रकार से घोड़ा दौड़ना नहीं चाहता है, आप उसे चाबुक मार करके उत्तेजित करके कुछ किलोमीटर के लिए जरूर उसकी रेस ले सकते हैं, दौड़ा सकते हैं, लेकिन कुछ किलोमीटर के बाद वो थका हुआ घोड़ा अपने जीवन में कई प्रकार की यातनाएं भोगता है। इसी प्रकार से हम क्षणिक उत्तेजना के लिए, क्षणिक आवेश पैदा करने के लिए, क्षणिक थकान दूर करने के नाम पर जो नशे की गिरफ्त में होते हैं, उनको हमारी चिकित्सा पद्धति इतनी शानदार है। हमारे पास 9 दिन के लिए जो साधक आते हैं उनके अनुभव मेरे पास है कि साहब जो आप हमको प्रयोग कराते हो उसके परिणाम से न तो हमको नशे की याद आती है, वो न नशे के कारण नसों में जो खिंचाव होता था, बग्गासियाँ आती थी, नींद आती थी, पैर रात को दुखते थे, थकान लगती थी, भूख नहीं लगती थी, चेहरे पर निस्तेज आ गया था। इतना ही नहीं, हमारे पारिवारिक जीवन में भी कई दिक्कतें थी, कई प्रकार के विकार पौरुष शक्ति को कम होने से नशे के कारण आदमी नपुंसकता की ओर जाता है। नशे के कारण अपने जीवन में लीवर, किडनी, आंतों को समय के पहले उनको बुढ़ापा दे देता है। हो सकता है वो नष्ट नहीं होगी, कुछ दिनों बाद होगी, लेकिन उनका बुढ़ापा प्रारंभ हो चुका है। तो आप भरी जवानी में बूढ़े हो सकते हो और बूढ़ी जवानी में पल भर के लिए नींद नहीं ले पाओगे, पानी नहीं पचा पाओगे, एक निवाला भोजन नहीं पचा पाओगे। ऐसे ऐसे लोगों को यह हमारी वैकल्पिक चिकित्सा पद्धति नशे की गिरफ्त के प्रभावित लोगों को मुक्त करेंगे। और जिनको अपने जीवन में बल और पराक्रम चाहिए वो लोग भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि नशा करने वाले लोग ही इसका प्रयोग करें, ये तो हमने आप में उत्साह पैदा करने के लिए, उमंग पैदा करने के लिए, बल और बुद्धि पैदा करने के लिए जो ये हमारे ऋषियों ने प्रयोग बताए हैं वो आपके सामने अब हम प्रस्तुत करने जा रहे हैं। भैया मोहित जी, यदि आपकी आज्ञा हो तो मैं अगले प्रयोग बताऊं।
जी बाबू जी, हम शुरू करते हैं। आप जो प्रयोग बताने जा रहे हैं हमारे दर्शकों को बताने के लिए, वो शुरुआत करिए। जी।
बहुत सुंदर भाई मोहित जी। सबसे पहला आप लोग आश्चर्य करेंगे, हमारे शरीर के अंदर जितना भी नशा हम करते हैं वह हमारे रक्त में जा करके प्लाज्मा में मिल करके अमोनिया की डिमांड को बढ़ाता है, नशे की याद को बढ़ाता है। उसके लिए सबसे पहला हमने जो दिन में 4 समय लेना चाहिए, नशा कोई भी हो, और ये जितना भी मैं प्रयोग बता रहा हूँ न्यूनतम 3 दिन, अधिकतम 7 दिन के लिए है। 3 दिन बाद या 7 दिन बाद आपको कोई नशे की याद आती नहीं है। ऐसे व्यक्ति को 3 दिन अपने पास रखिए या 7 दिन अपने पास रखिए। और ये जो प्रयोग बताए जा रहे हैं अलग-अलग प्रकार के। अब नशे 4 प्रकार से व्यक्ति लेता है।
एक तो पीने वाले नशे लेता है जिसको लिक्विड में हम कह सकते हैं, और एक व्यक्ति नशा लेता है धूम्रपान के माध्यम से, और एक व्यक्ति नशा लेता है चबा करके करने वाला, जिसको मुंह में कुछ समय के लिए रखता है, उसमें सब प्रकार के पाउच, गुटखे, तंबाकू, खैनी, जर्दा, ये सब उसी में आ जाएगा। और जैसे सूंघने वाले नशे में आ जाएगी, तपकीर आ जाएगा, नास आ जाएगा, आपका बीड़ी सिगारेट आ जाएगा, गांजा आ जाएगा, स्मैक आ जाएगा, ब्राउन शुगर आ जाएगा, सब सूंघने वाले नेटा नाम की ग्लैंड से लेने वाले नशे। तो मैंने आपके पास में जितने भी ग्रंथियां उसके शिकार हो गई है, उनको डिटॉक्सिक करने का हमने तरीका बनाया है। अगला आता है और महत्वपूर्ण है, इन नशों से होने वाले जो परिणाम अंदर जाते हैं वो अंदर डिमांड करते हैं, वो आदत के कारण, मजबूरी के कारण लेता है। किसी समय हमने नशा किया था, अब नशा हमको कर रहा है, तो अब हम नशे से मुक्त होने के लिए उपाय जानते हैं। सबसे पहला उपाय है हम लोगों का ये शहद को और नींबू को और दालचीनी को, इसको आप सामान्य मत समझना, ये हमारा संपूर्ण प्रकार का रस, रक्त, अस्थि, मांस, मज्जा, मेद, रक्त, शुक्र, ये सात धातु को बल शक्ति प्रदान करता है। रक्त की एक एक बूंद में जीवन तत्वों की प्राप्ति कराता है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि सबसे पहले दो चम्मच शहद को लेंगे, हनी को। यह हनी हमने दो चम्मच पात्र में डाला है। अभी देखना, बहुत अच्छी तरीके से समझना, बहुत सारे लोग शिकायत करते हैं कि साहब हनी और दालचीनी को हम मिलाते हैं तो मिलती नहीं है, नींबू के साथ पानी में मिलती नहीं है। देखो हम आपको मिला के बताते हैं ये कितना अच्छा। अभी एक नींबू लिया पका हुआ, अब ये पके हुए नींबू को ऐसा लिया और इसको इस झारे के ऊपर लिया, बीच कभी भी नहीं जाना चाहिए अंदर। अब हम देखेंगे ये हनी अभी हमने ले लिया है। अब इस हनी के साथ में अब ये हमारा एक नींबू का रस ये डालना शुरू कर दिया है साहब। अब ये नींबू का रस जो है ये खट्टा नहीं होता है, ये क्षारी फलों में आता है। ये आपका कब्ज दूर करेगा, मोटापा दूर करेगा, खून को पतला करेगा और ब्लड के अंदर जो भी आप नशा कर रहे हैं उसकी बार-बार याद को ये मिटाता है। और इसको पीने के बाद आपको तीन रोटी या एक प्लेट नाश्ता से जो ताकत मिलती है वो ताकत हमारे शहद, नींबू पानी, दालचीनी से कैसे मिलेगी, आप इसको अनुभव कर सकते हैं। यह हमने अभी लिया है। अब इसके साथ में अभी ये दालचीनी का पाउडर हमने कर लिया। इस दालचीनी के पाउडर को अब हम लेने जा रहे हैं। अब ये पाउडर को अभी हम इसके अंदर आधा चम्मच मात्र डालेंगे। ये दालचीनी का पाउडर अब हम आधा चम्मच ले रहे हैं। ये दालचीनी का पाउडर, ये आधा चम्मच चूर्ण ले लिया दालचीनी का। अब देखिए शहद नींबू दालचीनी मिलेगी, ठीक है। ये दालचीनी शहद नींबू को अब इसके अंदर हमने दो चम्मच शहद लिया, हनी लिया, मध लिया और नींबू का रस लिया। पहले इसको ऐसा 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 करके घोट लीजिए। इसको घोटने के बाद में ये एक ऐसा दिव्य रसायन बन जाएगा, ये ये मिल गया। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि दालचीनी डाल देते पानी में तो तो तैरती रहती, मिलती नहीं है। तो भैया वो नींबू और शहद में मिलेगी, पानी में दालचीनी कभी नहीं मिलेगी, क्योंकि दालचीनी में तेल होता है और ये उड़नशील तेल जो होता है ना, यह हमारे शरीर में जाके इम्यूनिटी सिस्टम को, रक्त को पतला करता है, कोलेस्ट्रॉल को ख़त्म करता है। यदि आपका कोलेस्ट्रॉल भी बढ़ा है तब भी ख़त्म हो जाएगा। अब इसके अंदर पानी डाल दीजिए आवश्यकता अनुसार। ये पानी डाल दिया, देखो ये मिल गया, कितना प्यारा मिला, देखो कितना शानदार मिल गया, ये पूरा मिल गया। अब इसको मिलने के बाद देखिए ये, ये झारे को अब फिर हमने लिया और इसके अंदर इसको ये मिला दिया, ये मिल गया। अब इसको इसके अंदर ये छान लिया, एक मिनट में ये पूरा छन गया। अब इसको पीने के बाद आप लोग आश्चर्य करेंगे, ये इतना टेस्टी लगता है, इतना टेस्टी लगता है। अब ये पूरा, अब इसको आपको पीने का तरीका, इसको जब भी आप पिएंगे तो चाय कॉफ़ी की तरह इसको बहुत ही शांत मुद्रा में और वरुण मुद्रा लगा ले तो बहुत ही अच्छा है। इसे कहते हैं वरुण मुद्रा, क्योंकि हमारे शरीर में 70% पानी होता है। ये वरुण मुद्रा, जैसे वरुण मुद्रा में आप शांत भाव से जैसे चाय कॉफ़ी पीते हैं घुट घुट करके, ऐसा टेस्ट लेकर के बिल्कुल धीरे धीरे इसको आपको पीना है। इसके बाद आता है दिव्य और अद्भुत चीज, इसे कहते हैं पंचगव्य घृत। आप लोग आश्चर्य करेंगे, कई लोग बोलते हैं कि साहब हमको नींद नहीं आती है, या हमको थकान रहती है, या नींद में खर्राटे आते हैं और हमको याद शक्ति की कमी रहती है, तो हमको नशा करना पड़ता है। यह है पंचगव्य घृत। इस घृत में 10 जड़ी बूटियों को मूर्छित करते हैं और ये पंचगव्य घृत को जैसे ही आप नासिका के अंदर नेटा नाम की ग्लैंड पे इसको इस प्रकार से, ये बहुत हो गया इतना, ये तर्जनी उंगली को कहते प्राण नाड़ी, ये प्राण नाड़ी में इसको लिया और कुछ नहीं करना है, इसको नाक के अंदर ऐसा लगाया, ऐसे लगाया और ऐसे लगाने के बाद में अब ये स्वयं पिघल जाएगा। देखो कैसे पिघलेगा। ये हाथ को ऐसे बांधा, चाहे आप ब्राउन शुगर लेते हैं, स्मैक लेते हैं, या फिर आप किसी भी प्रकार का सिगरेट, बीड़ी, तंबाकू का सूंघने वाला जला करके जो नशा लेते हैं, ये हो गया। अब देखेंगे आप लोग आश्चर्य करेंगे, इसके अंदर ये वेपोलाइजर आपके घरों पर भी रहता है। ये औषधि का नाम है सरपुंखा। ये सरपुंखा नाम की औषधि को देखिए मैं आपके सामने इस पात्र में लगभग 10 ग्राम डाल रहा हूँ। ये मोटा मोटा पाउडर लेना है, इसकी जड़, फूल, पत्ती, बीज सब है। ये ये सरपुंखा जो होती है ये रक्त शोधक होती है, लीवर किडनी को डिटॉक्सिक करती है। इसका जो धूम्र होता है ये नशे की आदत को छुड़ाता है, यहाँ तक कि कोरोना के वायरस को, जीवाणु को भी ये मार देता है और इससे नींद भी अच्छी आती है। अब ये हमने क्या करा, इस पानी में इसको डाल दिया। अब दो काम एक साथ हो जाएंगे, इसका धूम्र आएगा और इसको जब छानेंगे तो काढ़ा बन जाएगा, तो ये दोनों चीज़ एक साथ हो जाएगी आपके। अब देखिए अभी चालू हो गया है। अभी जैसे चालू हुआ कि मात्र तीन मिनट में इसमें से स्टीम आना शुरू हो जाएगी। अब देखिए जिनको स्मैक सूखते हैं, ब्राउन शुगर सूंघते हैं और जिनको कहीं धूम्रपान की आदत है, अब यह हमारी धूम्र चिकित्सा प्रारंभ हो रही है। जैसे ये स्टीम जाएगी चेहरा क्रांतियुक्त हो जाएगा, कील मुहासे दाग धब्बे भी ठीक हो जाएंगे और आप जब भी अपने आप को महसूस करेंगे तो डिटॉक्सिक महसूस करेंगे। अब इसके अंदर से इतनी सुंदर हल्की सी तीक्ष्ण भाप जरूर आएगी, क्योंकि जो आपका सरपुंखा होता है ये फैटी लीवर को ठीक करता है, किडनी फेल होने। अभी मैंने जब भाप लिया तो नाक से सांस लिया, मुंह खोल करके गले तक को सिकाई किया, इससे ये जबड़े भी खुल जाएंगे। यदि आपके तंबाकू पाउच खाते हुए जबड़े जाम हो गए हैं, सोते समय आपका साइनस बंद हो रहा है और आपको छींकें आती है, देखिए ये पूरा का पूरा चेहरे पर मैंने आ करके गले की सिकाई करी, नाक में लंबी गहरी सांस लिया और ये मेरे चेहरे पर जो पसीना आया है इसको मुझे पोंछ लेना है। अब ये देखेंगे, बंद करना है इसको बेटा। अब ये हमारा, अ, ये तो बन गया भाप। अब ये भाप को हटा दिया। अब देखिए इसको फेंकना नहीं है, निकाल दो बेटा इसको, इसको फेंकना नहीं है। अब हमको क्या करना है, अब ये हमको मिल गया है सरपुंखा का क्वाथ। ये सरपुंखा का जो क्वाथ है ये बहुत ही टेस्टी लगेगा। इसको यदि आपने किसी को पिला दिया तो फैटी लिवर ठीक हो जाएगा, किडनी फेल होने से बच जाएगा, इससे आंतें साफ हो जाएगी और खून भी साफ हो जाएगा। इससे फोड़े, फुंसी, दाद, एक्जिमा, कई मैंने शराबियों को देखा या गांजा पीने वालों को देखा, ऐसा लग जाते तो नीले हरे चत्ते उभर जाते हैं। और इसको पीने का थोड़ा ठंडा होने के बाद इसको आप पी सकते हैं। या हमने दो काम एक साथ कर लिए, स्टीम भी ले लिया और एक काढ़ा भी ले लिया है। इसके बाद में अगला और महत्वपूर्ण चीज़ है जिसको अब आपके सामने हम रखने जा रहे हैं। देखो, कई बार लोग बोलते हैं कि साहब शराबी आदमी इसलिए शराब पीता है कि उसको नींद अच्छी आ जाती है, पेट अच्छा साफ हो जाता है और उसको अच्छी खुमारी आ जाती है। मैं आज चरक संहिता को पढ़ रहा था तो ऋषि चरक ने लिखा कि शराब बनाने के जो तरीके होते हैं, तो ये जो शराब होता है, सूरा होता है, संजीवनी होती है और अरिष्ट होते हैं, आसो होते हैं, ये सब नाम अलग अलग हैं, लेकिन इनकी जो पद्धति होती है ना, आप जैसे द्राक्षासव, अब ये द्राक्षासव क्या है, ये भी अंगूर का ही बना हुआ है, इसके अंदर धाई के फूल है। अब ये क्या करता है, जब प्राचीन समय में ऋषि मुनि लोग और वैद्य लोग इन्हीं का उपयोग करते थे। अभी आप लोग जो उपयोग करते सब केमिकल प्रोडक्ट हैं और सफ़ेद पाउडर हैं, जिसको पीने के बाद आपकी हालत क्या हो जाती है, जवानी में बूढ़े हो जाते हैं। लेकिन ये हमारा द्राक्षासव जो है, इसके पाँच चम्मच ले लिया एक कप पानी में, इसके साथ में अश्वगंधारिष्ट। कई लोग कहते हैं कि साहब हमको भूख कम लगती, नींद नहीं आती, तनाव रहता है, चिंताएं सताती रहती है, एक विचार बार बार दिमाग में चलते रहता है, पारिवारिक जीवन में कमजोरी, थकान लगती है। ये अश्वगंधारिष्ट अश्व के समान बलिष्ठ, ताकतवर और बल बुद्धि बढ़ाता है, तनाव, डिप्रेशन, अवसाद ठीक करता है। ये दोनों को चार चार चम्मच मिला के एक कप पानी में मिला करके इसको पी लिया है। अब इतना पानी लिया, इतना इसको मिला करके सुबह दोपहर शाम तीन समय आप पी सकते हैं। स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। कई लोग बोलते हैं साहब हमको नींद नहीं आती है, कई लोग बोलते हैं कि साहब थकान रहती है, तो ये अश्वगंधा की घनवटी बनाई है। अश्वगंधा को हम लोगों ने पीस करके उसका स्ट्रेक निकाला, तो ये दो टेबलेट अश्वगंधा घनवटी और इसके साथ में सर्पगंधा घनवटी। ये सर्पगंधा घनवटी और अश्वगंधा घनवटी का क्या प्रयोग रहता है, अब जैसे अभी आपने अश्वगंधा घनवटी दो ले लिया और ये सर्पगंधावटी दो ले लिया, और इसको लेने के बाद में एक कप दूध पी लीजिए सोते समय, तो आपको किसी भी प्रकार की नशे की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, नींद अच्छी आ जाएगी, थकान दूर हो जाएगी। दिन भर आपने जो भी काम किया है किसी भी क्षेत्र में, तो आपकी थकान को दूर कर देगा। परम पूज्य गुरुदेव ने जीवेम सरदम सतम के वांगमय खंड में बारह प्रकार की कल्प साधना लिखी है, कल्प चिकित्सा लिखी है। कल्प का मतलब होता है कि कुछ दिनों के लिए यदि आपने नशा करते करते अपने आप को खोखला बना दिया है, बुढ़ापे में अपने आप को बना दिया, आपको गारंटी देते हैं न्यूनतम तीन महीने, अधिकतम छह महीना कल्प कर लीजिए। मैं बारह प्रकार के कल्प में सबसे सुलभ, सस्ता और हर व्यक्ति कर सकता है, उसका नाम है हरड़ का कल्प। ये हरड़ है, हरड़ को माँ के समान गुणकारी बताया गया है। जितने भी फल होते हैं खाने के, उन सभी फलों में श्रेष्ठ महिमा माँ के समान हरड़ की बताई है। ये शुद्ध गाय का घी है, इसमें 24 कैरेट सोना होता है गाय के घी में। इतना ही नहीं, गाय का घी से कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ता है, गाय का घी धातु पौष्टिक होता है, नेत्र ज्योति बढ़ाता है, आंतें साफ रखता है। अब गाय के घी में इस हरड़ चूर्ण को मंदी आंच के ऊपर आप सेक लीजिए और उससे दुगनी मात्रा में उसमें खांड मिला दीजिए या मिश्री का पाउडर मिला दीजिए और एक चम्मच सुबह शाम या तो छोटे-छोटे लड्डू बना करके खा लीजिए या फिर एक चम्मच सीधा पाउडर सुबह शाम, बहुत टेस्टी लगेगा। आप आश्चर्य करेंगे, खांड या मिश्री मिला दे या शहद या गुड़ मिला दे, कुछ भी मीठा मिला दे, इससे दुगुना। अभी हमने 100 ग्राम लिया है, 50 ग्राम गाय का घी लिया, इसको अच्छा सेका मंदी आंच पर और फिर इसके अंदर वो मिला करके रख दिया। और किसी भी नशे से कमजोर आदमी को 3 महीना न्यूनतम, अधिकतम 6 महीने का एक कल्प होता है। सूर्य उदय सूर्य अस्त पर इसको जैसा आप कुछ नाश्ता लेते हैं उसके पहले इसको आप लीजिए और देखिए कोई ऐसा विशेष परिश्रम भी नहीं है, परहेज भी नहीं है। और कई बार आपने देखा होगा नशा करने वाले लोग कहते हैं कि साहब मेरे को बीड़ी, तंबाकू, सिगरेट, पाउच, गुटखा, जर्दा या कोई कंपनियों के खैनी ये सब छोड़ना है, लेकिन अब वो आदत में आ गया, अब वो छोड़ नहीं पा रहा है। तब हम आपको ले चलते हैं हमारी अद्भुत चीज़ है, यह हल्दी की ताज़ी गठान है। यह हल्दी की ताज़ी गठान लीजिए और एक ताज़ा अदरक है, मतलब गीला अदरक, और इसी के साथ में अभी मिल रहा है आपको ताज़ा आंवला, और इसी के साथ में ले लीजिए आप ये अजवाइन, ये शुद्ध अजवाइन है। अब देखो ये चार चीज़ें आपके सामने हमने रख दिया है। सबसे पहले हमने क्या करा है, आपके सामने शुरू करते हैं। एक खाली प्लेट लिया है और ये है आपकी घिसनी, ये सबके घरों में रहती है। अब इसको थोड़ा सा ऐसे ऐसे करेंगे और देखेंगे एक दो मिनट के अंदर ये फार्मूला बनके तैयार हो जाएगा। ये अभी हमने हल्दी को घसना प्रारंभ किया है और ये ताज़ी हल्दी में रक्त शुद्धि के गुण होते हैं, मुख शुद्धि के गुण होते हैं। ये पेन किलर का काम करता है, दर्द निवारण करता है, रक्त को शुद्ध करेगा और शरीर के अंदर जितने भी नशे की आदत है उन ग्रंथियों में ताज़ी हल्दी जा करके आपकी पावरफुल इम्यूनिटी पावर को बढ़ा देता है। ये आंवला है, अभी बाजार में बहुत आ रहा है। ये आंवला को भी इसी तरह से घस लिया। पहले हमने हल्दी घसी, अब हम आंवले को घस रहे हैं।
देख रहे हैं आप, ये आंवला घस दिया। इसके आंवले में सी विटामिन भरपूर है, बुढ़ापा रोकता है और इसी चवन ने इससे कायाकल्प किया था। हो सकता है आपको गलत चीजें हाथ लग गई, इसलिए आप नशे की तरफ चले गए हैं, अन्यथा जीवन तत्व को आनंद देने वाले और ताकत देने वाले हमारे पास प्राकृतिक साधन और तरीके हैं, उससे हम आपको जोड़ने वाले हैं। ये अदरक है, अब ये अदरक को घस रहे हैं। अदरक अस्सी प्रकार का वात रोग ठीक करता है, जीवन तत्व बढ़ाता है, शक्ति बढ़ाता है और आपके शरीर में रोग प्रतिरोधक शक्ति को बढ़ाता है। जो प्रतिरक्षा तंत्र हमारे शरीर में कार्य करता है उसे ये मजबूत बनाता है। अब ये अदरक को मिला दिया इसके अंदर। अब देखो, अदरक लिया, हल्दी लिया, आंवला लिया। अब देखिए ये तीन का पाउडर आपके सामने तैयार कर दिया। अब दो चम्मच इसके अंदर ये अजवाइन ले लिया, ये अजवाइन के दाने डाल दिए। ये अब इसको मिला दीजिए, ये मिल गया। अब आप आश्चर्य करेंगे, ये मिलने के बाद इसका टेस्ट इतना शानदार लगेगा। इसके कारण आपको चार चीजें मिलेगी। ये कफ को तोड़ेगा, खांसी को, श्वास को ठीक करेगा, पाचन अग्नि को ठीक करेगा, आपकी भूख प्यास को नियंत्रित करेगा, आपके पेट में मरोड़ आ रही है, आव जा रहा है, उसे ठीक करेगा। और ये पूरा मिक्स हो गया। अब इसको पेपर के ऊपर घर में ही इसको ऐसा फैला करके इसको ऐसे कैसे पेपर पर सूखने के लिए डाल दीजिए, ठीक है। ये हो गया आपका, रात भर में सूख जाएगा। और इसकी फिर एक चुटके इतना सा लिया। अरे देखो, ये कार्यकर्ता को मैं खिला के बताता हूँ, लेना भैया जरा इसको खा के देखना, ये भैया आपको बताएगा कि ये कैसा लगता है। देखना भैया, ये हल्दी, अदरक, अजवाइन का ये हमारे रवि भैया को हम खिला के बताते हैं, ये आपको बताएंगे कि कितना टेस्टी लगता है और ये खाया जा सकता है। इससे पाउच, गुटखा, जर्दा, खैनी और किसी भी प्रकार का जो आप नशा करते हैं जिसके कारण ये जाम हो गया है वो भी खुलेगा, और जो मुंह के अंदर सलाइवा बनना कम हो गया है इससे सलाइवा भी बनने लगेगा। को भैया कैसा लगा?
बहुत अच्छा है, लार अच्छी बन रही है।
लार बन रहे, आदमी खा सकता है। भैया बोल रहे हैं कि आदमी खा सकता है, खाने योग्य है और खाया जा सकता है। अब देखिए आगे, अब आपको हम बताने जा रहे हैं ये व्यसन मुक्ति टेबलेट। ये अक्कर करे की जड़, मुलहटी, काली मिर्ची, पुदीना और शहद और आड़ूसा के रस को मिला करके ये व्यसन मुक्ति टेबलेट बनती है। इसकी कुछ गोलियां दिन भर में दस गोली पाउच की याद आए, जर्दा की याद आए, बीड़ी सिगरेट की याद आए, आपको थकान लगे, गले में खराश हो जाए, खांसी आ जाए, तो आप ये व्यसन मुक्ति टेबलेट ये बहुत टेस्टी लगती है चूसने में भी। ऐसे एक दो गोली लिया और ऐसे करके ऐसे चूस लिया, बहुत अच्छी लगती, गले के लिए भी अच्छी है। ऐसा मुलटी खाने में क्या दिक्कत है? अकरकरा की जड़ है इसके अंदर, दालचीनी है, अड़ूसा का रस है, तुलसी का रस है, वो भी शहद में बना हुआ।
अगला और बड़ा महत्वपूर्ण है ये मुख शुद्धि। देखिए ये बहुत ही ऊंची चीज है साहब, ये इतनी ऊंची चीज है। अब इसके अंदर जो घटक है वो आप लोग ध्यान से सुनिए। कई लोग बोलते हैं कि हमको गले में छाले रहते हैं, मसूड़े फूल जाते हैं और मुंह में से दारू की, गुटखे की, शराब की बदबू आती है, दांत लाल पीले काले पड़ गए साहब, दांतों के अंदर घून कीड़ा लग गया साहब, झुंझुनाहट लगती है और मुंह के अंदर किसी भी प्रकार का टॉक्सिक इकट्ठा के कारण गले में कई जगह गांठ बन रही है, टांसिल फूल रहे हैं। तो आप लोग आश्चर्य करेंगे, सोते समय सब खाना पीना हो गया कि आप सोना है, उस समय क्या करो आप, ये थोड़ा सा लीजिए, एक देखेंगे इसको, इसके अंदर हमने क्या किया है, ये मुख शुद्धि के नाम से इसको तैयार किया है। इसके अंदर आंवला है, हरड़ है, बहला है, फूली हुई फिटकरी है, सेंधा नमक है और पीपरमेंट है। अब इसको क्या करेंगे, देख रहे हैं आप, अभी हम करते हैं आपके सामने। ये है आपका पानी, ये पानी के अंदर, अब पानी के अंदर अब हमको डालना है बस इतना सा, बहुत हो गया, बहुत हो गया, मक्की के दाने बराबर, बस ज़्यादा भी नहीं डालना। अभी डाल दिया, अब देखिए ये, ये तो इतना शानदार हो गया, बस हो गया काम। अब इसको क्या करेंगे, मुंह में लेंगे और चलाएंगे थोड़ी देर और फिर इसका गरारा कर देंगे और सो जाएंगे। और रात भर आपके मुंह में से सुगंध आएगी, मसूड़ा पायरा खत्म हो जाएगा। इतनी शानदार ये जड़ी बूटियां हैं। तो आपके जो मुंह नहीं खुलते यहाँ, तो फिटकरी क्या करेगी और सेंधा नमक क्या करेगा, वहाँ जितनी भी नस नाड़ियों के अंदर सूजन है, मुंह में छाले हैं या कहीं दांतों के नीचे कहीं कृमि लग गया है, दांत पोले हो रहे हैं, उनको भी ठीक करेगा। तो अभी आपने हमारी वैकल्पिक चिकित्सा में इसको देखा, कई लोग इंजेक्शन के द्वारा या नशीली गोलियों के द्वारा भी नशा करते हैं। उन लोगों का कहना है यदि हम इंजेक्शन छोड़ दें, नशीली गोलियां खाना छोड़ दें, तो हमारी नसों में खिंचाव आने लगता है, रात भर पैर और हाथ कमर दर्द होती है। ये उसके लिए रामबाण औषधि है। सारंगधर संहिता में ऋषियों ने इसका फार्मूला लिखा है, चंदन लाक्षा बलादी तेल। इसमें 26 जड़ी बूटियां हैं। इन 26 जड़ी बूटियों को गाय के दूध में भिगो करके और फिर 16 गुना जल में उबाल करके क्वाथ बनाते हैं और उसी क्वाथ को तिल्ली के तेल में फिर हम गर्म करते हैं, फिर ये तेल तैयार होता है चंदन लाक्षा बलादी तेल। इस तेल से आपके साढ़े अट्ठारह करोड़ रोमकूपों की बहत्तर हजार नस नाड़ियों के 350 जॉइंटों की मसाज करके इस स्वेदन करवा देते हैं, मतलब एक घंटा कंबल उड़ा करके लिटा देते हैं और फिर कोष्ण जल गर्म पानी से आप स्नान कर लीजिए और आपकी नाड़ियों को 7 दिन के अंदर आप डिटॉक्सिक कर सकते हैं। ये नशे की जितने भी आपकी आदत है, सूंघने वाला, पीने वाला या फिर आपकी इंजेक्शन पद्धति से टेबलेट का नशा हो, खैनी जर्दा गुटखा हो, उन सबसे आपको हमारी ये वैकल्पिक चिकित्सा मुक्ति दिलाएगी। एक अद्भुत चीज है जिसका नाम है त्रिफला चूर्ण। ऋषि चरक ने लिखा है कि नशा करने वालों को वात पित्त कफ तीनों नाड़ियों को संतुलित करने की भी आवश्यकता होती है। तो नाड़ियों को शोधन करने के लिए हरड़, बहड़ा और आंवला ये त्रिफला चूर्ण को समभाग गुड़ में या मिश्री में शहद में मिला करके गोली बना ले या ऐसे ही पानी में मिला करके भी सोते समय एक चम्मच प्रभावित व्यक्ति को त्रिफला जरूर देना चाहिए। इससे पेट भी साफ रहेगा, शरीर में ताकत भी आएगी। इसके बाद में आता है हमारा प्रज्ञा पे gurukul पे। हमारे शांति कुंज हरिद्वार में परम पूज्य गुरुदेव ने प्रज्ञा पे का निर्माण किया है। उसी तर्ज पर gaytree धाम ने ये चौदह जड़ी बूटियों को इसके अंदर सरपुंखा, तेजपान, शंखपुष्पी, जटामांसी, ब्राह्मी, नागरमोथा, अर्जुन, तुलसी, सोट बड़ी वाली और लाल चंदन और सुगंध बाला और सफ़ेद चंदन, दालचीनी और अदरक, इनको मिला करके ये बना हुआ है जीवनी शक्तिवर्धक। ये बल और बुद्धि को बढ़ाता है। इसको दूध में उबाल के पिए या फिर गुड़ में पानी डाल करके बिना दूध का भी पी सकते हैं काढ़े के रूप में। सुबह, दोपहर, शाम चार समय इसको ये पिलाएं प्रभावित व्यक्ति को। ऐसे भी आप बल बुद्धि बढ़ाने के लिए आम व्यक्ति पी सकता है। चाय काफी का सौ प्रतिशत विकल्प। चाय काफी एक ऐसा धीमा जहर है, हम तो ऐसा बोलते हैं चाय काफी पीने वालों, दारू पीने वालों को गाली मत देना। जितनी खतरनाक शराब है उससे भी अधिक खतरनाक चाय काफी होती है। परम पूज्य गुरुदेव ने जीवेम सरदम सतम में इसके बारे में स्पष्ट लिखा है कि व्यक्ति क्षणिक उत्तेजना के लिए चाय काफी का शिकार होता है। तो हमारा इस संपूर्ण नशा मुक्ति का एक वैकल्पिक चिकित्सा का प्रायोगिक प्रयोग आप सबको दिखाया है। बहुत बहुत धन्यवाद। सद्य मोहित भाई, आपका कोई प्रश्न हो तो आप पूछ सकते हैं। ओम शांति शांति। भैया आवाज नहीं आ रही भैया की?
हाँ। हाँ ठीक है ना।
से हमसे पूछा है कि तंबाकू एक हमारे लिए एक बहुत बड़ा, अभी तक एक्चुअल में हुआ क्या कि बचपन में उनके दांतों में दर्द हुआ तो डॉक्टर ने कहा कि आप तंबाकू खाना शुरू कर दीजिए। अब वो उनकी आदत बन गया है, तो वो उसे छुड़ाने में बड़ी नाकामी उनको हो रही है। तो कुछ ऐसा प्रयोग जो तंबाकू छुड़ाने के लिए हो वो बता दीजिए।
अभी बताया ना, ये अदरक, हल्दी और अजवाइन और दालचीनी इसका पाउडर बनाया और ये मुख शुद्धि वाला बताया, सोते समय लेना है, और ये व्यसन मुक्ति गोली बताया, ये घर पर ही बन जाएगा।
अभी मैंने घस के पूरा बताया, आंवला, अदरक, हल्दी, अजवाइन, और इसको घसने के बाद ऐसा पाउडर ये तैयार हो गया है। ये तंबाकू छोड़ने के लिए, पाउच गुटखा छोड़ने के लिए, जैसे तंबाकू रखते हैं इसको रख करके चूसते रहे, एक चार दिन में तो उसकी याद ही खत्म हो जाएगी, निकोटिन पूरा खत्म हो जाएगा, अंदर से पूरा जहर निकल जाएगा। और ये सोते समय फिटकरी, सेंधा नमक, पीपरमेंट और त्रिफला चूर्ण को मिला दिया और मुंह में डाल करके थोड़ा सा गरारा करके सो गए।
जी बाबू जी, ये तो वैकल्पिक प्रयोग थे। आपने कुछ थेरेपीज के बारे में बताया था कि कुछ थेरेपीज होती हैं जो व्यक्ति के स्वास्थ्य संवर्धन में बहुत लाभदायक होती हैं, जैसे कि है।
आइए अब हम प्राकृतिक चिकित्सा की ओर चलते हैं। इसमें हमने प्राकृतिक चिकित्सा के कुछ प्रयोग बताए, जिसका, अ, स्टीम बताया था मैंने कि स्टीम ले करके भी आप अपने मुंह के अंदर और पेट के अंदर जो डिटॉक्सिक करने की प्रक्रिया है। अब आपको ले चलता हूं मैं एक्यूप्रेशर की ओर। यह हमारे जो शरीर की उंगलियां होती है, जिसको आप सामान्य भाषा में केवल हाथ समझते होंगे, लेकिन यह हमारा पूरा शरीर है। यदि यहाँ से आप ऊर्जा लेना चाहें तो हमारी ये दो मिनट की क्रिया है, इसको कोई भी नशा वाला व्यक्ति सुबह शाम करें, अद्भुत फायदा होता है। देखिए, नशे की इच्छा शक्ति को कमजोर करना सबसे पहले आपके हाथों में है। नंबर एक, मैं एक चीज को पंद्रह बार करूंगा और जब पंद्रह बार हो जाएगा फिर प्रेशर दूंगा। नंबर एक, मेरे साथ आप लोग भी कर सकते हैं, मोहित भैया भी करेंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह। दबाइए दबाइए, इतना दबाइए कि प्रेशर लगना चाहिए। मैं आपको दो मिनट में इतना हल्का कर दूंगा कि आपको कोई भी दिमाग में याद आ रही चले जाएगी। ये दिमाग के नाड़ियों के पॉइंट है, मूर्छित व्यक्ति को होश में लाने के पॉइंट है। अब इसको ऐसा खोलिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, दबाइए, प्रेशर दीजिए। पंद्रह बार तो प्रेशर देना और उसके बाद में प्रेशर खत्म हो जाएगा, अगली क्रिया शुरू हो जाएगी। अब ये दो उंगलियों के बीच की गैप को दबाइए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, प्रेशर दीजिए दीजिए जितना आप दे सकते हैं, जितने आपके जॉइंट हैं कंधों के, नितंब के, इन सभी जॉइंटों का खिंचाव आकड़न दूर हो गए, खिंचाव प्रेशर दीजिए। ये अगले जो पर्वत दिख रहे हैं ऊपर उठे हुए हैं, अब केवल इसको प्रेशर देना है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, प्रेशर दीजिए, उंगलियां भी फ्री, केवल पर्वतों पर प्रेशर देना है। इससे नेत्र ज्योति, गले, साइनस को प्रेशर मिल रहा है। अब नीचे वाले को देना है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, प्रेशर दीजिए। इससे हृदय, लंग्स, फेफड़ों को प्राण शक्ति मिल रही है। धीरे धीरे इसको प्रेशर बढ़ाइए। अब ऐसे अंगूठा अंदर, मुट्ठी बंद, ऐसे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, प्रेशर दीजिए और जोर से दीजिए। रिलैक्स। आप पूरे हथेली को एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, प्रेशर दीजिए, अब इसको उल्टा फंसा दीजिए।
किधर गए हो?
देखो ऐसे ये फंसा दिया, ऐसा, ये ऐसा। अब अंगूठा मिला दीजिए।
तो अंदर है।
देखिए यहाँ पे लाइए, एक सांस लेना है, दो सांस छोड़ना है।
ऐसा है। नहीं तो बच्चे के लिए ना तो उसकी ड्रॉप पिला रहे थे। हाँ दवाई पिला रहे हम्म, हाँ वही वही।
खिंचाव दीजिए, सांस खींचिए, रोकिए। न्यूनतम 15 से 20 सेकंड रोकना है।
हाँ गोल्डन
सांस को खींचिए, रोकिए,
लोगो नहीं आया। वो वो भेज दिया ना।
धीरे धीरे श्वास को खाली करिए। हाथों को ढीला छोड़ दीजिए। दोनों हाथों को ऐसे घुटनों पर खुले करके रख लीजिए। अच्छा, हमारा गुरुदेव का एक वांग्मय है, खंड नंबर 17, प्राण शक्ति एक दिव्य विभूति। वो एक तरह से प्राणिक हीलिंग है, प्राण चिकित्सा विज्ञान पर आधारित है। कई भाई बहन अपनी मानसिक स्थिति को, अपनी शारीरिक स्थिति को, अपने प्राणमय कोष को मजबूत नहीं कर पाते हैं। इसीलिए प्राण तत्व का असंतुलन तत्वों को असंतुलित करता है और तत्वों का असंतुलन कहीं दवा की तरफ, बीमारी की तरफ, कहीं नशे की तरफ, कहीं कमजोरी की तरफ, थकान की तरफ ले जाता है। आइए हम आपको अद्भुत क्रिया सिखाने जा रहे हैं। प्राण शक्ति के द्वारा, प्राणिक हीलिंग के द्वारा हम अपनी स्वयं की चिकित्सा कैसे करें, उमंग और उत्साह और उल्लास से अपने आप को कैसे भर दें, क्योंकि जिंदगी का प्रतिपल प्रति क्षण प्राण से जुड़ा हुआ है। कितनी सांस लेते हैं हम 24 घंटे में? 21,642 सांसें, अर्थात 13,000 लीटर सांस एक इंसान 24 घंटे में लेता और छोड़ता है। 7 पेड़ों की हवा एक आदमी खा जाता है 24 घंटे में। सोच के देखिए, अपने जीवन में इतना प्राण का महत्व है। तो आइए इस प्राण शक्ति को हम दवा के रूप में लेने जा रहे हैं और इस क्रिया को जब हम करेंगे तब इसके अंदर एक शब्द गुरुदेव ने लिखा था गायत्री महाविज्ञान में, सो हम, सो हम। जो अपनी आत्मशक्ति है वो परमात्मा का प्रतिनिधि है। मैं मात्र शरीर नहीं हूं, मैं मन और आत्मा हूं। इस विश्वास को ये दृढ़ करता है। और फिर ये जैसे ही खत्म होगी प्राण शक्ति की क्रिया, इसके तत्काल बाद हमें क्या करना है? खेचरी मुद्रा करना है। खेचरी मुद्रा के बारे में व्यक्तित्व विकास की उच्च स्तरीय साधना खंड नंबर 20 में 8 पृष्ठ के ऊपर गुरुदेव भगवान ने इसका विज्ञान स्पष्ट लिखा है। ये सब प्रकार के नशे से मुक्ति दिलाता है, हर प्रकार की दवा के साइड इफेक्ट को रोकता है, हर प्रकार की भूख और प्यास को नियंत्रित करता है। जिनको अंतिम सांस तक आंखों पे चश्मा नहीं लगाना हो, अंतिम सांस तक जिनको अपनी बल बुद्धि पराक्रम को, दिमाग की कार्य शक्ति को बढ़ा के रखना है, उन्हें खेचरी मुद्रा करना चाहिए। तो नशा की आदत को हम खेचरी मुद्रा के माध्यम से छुड़ाते हैं। आइए पहले प्राणिक हीलिंग का प्रयोग होगा और प्राण शक्ति का जब हम सघन मंथन कर लेंगे उसके बाद हम फिर खेचरी मुद्रा करेंगे। इसमें सोमपान, अमृतपान, उदयमान चंद्रमा, उदयमान सूर्य का ध्यान करते हुए खेचरी मुद्रा करेंगे। मेरी तरह आप हाथ ऐसे कर लीजिए। करो भैया मोहित जी, करो मेरे साथ। सो हम, सो हम, सो हम, सो हम, सो हम, सो। सांस लेना है, हम सांस छोड़ना है। यहाँ पे सांस लेना, यहाँ पे छोड़ना। अपनी जीबान को ऊपर की तालू पर मालिश करना है। बाएं हाथ से दाहिना कान, दाएं हाथ से बायां कान पकड़ना है। कमर पीठ गर्दन सीधी, आंखें बंद। एक मिनट के लिए सोमपान, पेयपान, अमृतपान, रस विभोर। विश्व की सबसे बड़ी दवा और अमृत का नाम है मानव मस्तिष्क की ब्रह्म नाड़ी का, ब्रह्म कपाली का सोमपान, सोमरस, अमृतपान। ये सोमरस लोग पीते हैं शराब के नाम पर, सुरा के नाम पर, और आपको परमात्मा ने मस्तिष्क में आपकी ग्रंथियां दे रखी है, उन्हें जगाइए। लार पीजिए, लार पीजिए, अमृत पीजिए। जिनको लार कम बनती लार भी बनने लगेगी। थोड़ा शहद और काली मिर्ची को जीबान पे मालिश करके करेंगे तो लार भी बनने लगेगी। जिनको लार कई पेन किलर खाने से लार सूख जाती है। विश्व की सबसे बड़ी दवा मानव की लार सलाइवा। ऊपर के तालू पर ले जाए जीबान ऐसे है।
मालिश करते रहिए, ऊपर नीचे आगे पीछे जो लार बने पीते जाइए। क्या गजब चीज है। सोमपान, पेयपान, अमृतपान, रस विभोर। भूख प्यास का नियंत्रण करें, नशे की आदत को छुड़ाएं। खेचरी मुद्रा, खेचरी मुद्रा, अमृत मुद्रा, सोमपान पेयपान। उगते हुए सूर्य और चंद्रमा का ध्यान। स्फटिक शिवलिंग का प्रकाश आपकी ओर आ रहा है। दोनों हाथ ऐसे खोल लीजिए, उल्टा हाथ हृदय पर, सीधा हाथ नाभि पे। अपने आप को ऊर्जा दीजिए। मैं अभय हूँ, मैं निर्भय हूँ, मैं परमात्मा का राजकुमार हूँ। मुझे कोई कष्ट नहीं है, मुझे कोई रोग नहीं है, मैं निर्विकार हो चुका हूँ, मैं स्वस्थ और बलवान हो रहा हूँ। मेरे पंच महाभूतों की काया, पंच तत्वों की शक्तियाँ मेरे रोम रोम में, पंच प्राणों में पंच अग्नियों को संतुलित कर रही है। मेरी प्राणाग्नि, मेरी जठराग्नि, मेरी विचार शक्ति, मेरी भाव शक्ति, मेरी अन्न शक्ति, सब कुछ शुद्ध पवित्र हो रही है। दोनों हाथों को ऐसे रगड़िए और इतना रगड़िए कि हथेली गर्म हो जाए, इतना रगड़िए कि पूरा हाथ का दोनों उंगलियों को फंसा करके रगड़िए और पिछला हिस्सा इतना गर्म होगा, इतना गर्म होगा कि चटके लगेंगे। आंखों पे रख लीजिए, ये गरम गरम ऊर्जा को आंखों पे रख लीजिए। उंगलियों में उंगलियां फंसाने के बाद ऐसा रगड़िए, जोर से रगड़िए, आंखों को गरम गरम लगा दीजिए। प्राणिक हीलिंग के दिव्य ऊर्जा आपको प्राप्त हो चुकी है। गायत्री मंत्र की नियमित उपासना करें। हमारे गायत्री यज्ञों में अब तक करोड़ों लोगों ने संकल्प पूर्वक नशा मुक्ति का दान किया है। इतना ही नहीं, हमारी माता बहनें जो भोजन घर में बनाती है, पांच आहुति बलवेश्वर यज्ञ की अग्नि को जिमा के भोजन कराती है, तो कई शराबियों के भोजन में अन्नमय कोष जो दूषित हो गया था, वो पवित्र भोजन प्रसाद से उनको शराब की इच्छा नहीं होने लगे। मेरी माता बहनों, जिनके भी बच्चे, पति, घर के कोई भी परिजन नशा करते हो, तो उनको खूब प्यार बांटो, उनका सिर को सहलाओ, उनको पीठ को सहलाओ, उनके अकेले में बैठ करके उनके सुख दुख के उनके बातें पूछ करके उनका मस्तिष्क खाली करो। सोच के देखिए, प्रेमचंद नाम का, मुंशी नाम का आदमी जब शराब छोड़ करके बदलता है तो स्वामी श्रद्धानंद बन सकता है। गायत्री परिवार में करोड़ों करोड़ों लोग ऐसे हैं जो 24 घंटा नशा करते थे, लेकिन आज वह हम आपकी तरह ऋषियों जैसा जीवन जीते हैं। आपसे हाथ जोड़कर प्रार्थना है, मनुष्य की दृढ़ इच्छा शक्ति और संकल्प के आगे कुछ भी असंभव नहीं है। आपको हर चीज़ संभव करने की ताकत प्रकृति ने दे रखी है। बहुत बहुत धन्यवाद। आप हार मत मानना, आपकी जीत हो गई।
जी बाबू जी, एक क्वेश्चन आया है हमारे युवा भाई का कि वो जानना चाह रहे हैं कि आपकी सुबह से उठने से लेकर रात को सोने तक की जिन-, दिनचर्या पूछ रहे हैं वो।
भैया मेरी दिनचर्या ऐसी है, मैं तीन बजे जागता हूँ और दस बजे तक मेरा पूरा परिश्रम रहता है। सुबह का ध्यान, धर्म, स्वाध्याय और यज्ञ नियमित, गौ की सेवा, पेड़ पौधों को गले मिलना, सजल श्रद्धा प्रखर प्रज्ञा की सफाई करना। उसके बाद में मैं भोजन तो लेता ही नहीं हूँ, आज इक्कीस साल हो गए। और भोजन में मेरा फिर आहार कैसा होता है, तो गाय का दूध और ऋतु अनुसार जो भी फल मिल जाए अपने बजट में, और गाय का दूध नहीं मिले तो एक मुट्ठी भिगोए हुए मूंगफली के दाने और देसी लाल गुड़ थोड़ा सा ले लिया दोपहर में, ये मेरा भोजन हो गया। वापस शाम को फिर दिनचर्या के अंतर्गत छः घंटा मेरा ऋषि कृषि का कार्य है, पेड़ पौधों की सेवा करना, फल बाग जड़ी बूटी पैदा करना, और उसके बाद में फिर दो घंटा परामर्श में बैठता हूँ। तो उसमें बाहर के लोग आते हैं अलग-अलग राज्यों के, उनका स्वास्थ्य सुनना, परिवार की बातें सुनना, उनको समाधान बताना गुरुदेव माता जी के विचारों के माध्यम से। और उसके बाद फिर शाम की दिनचर्या, नादयोग साधना, तत्वबोध, आत्मबोध की साधना सोते समय की कर लिया, उठते समय की कर लिया। जब हम रात को दस बजे सोते हैं, अच्छा मैं घड़ी नहीं पहनता हूँ, लेकिन मेरे हर काम टाइम पर इसलिए करता हूँ कि मैंने अपनी जैविक घड़ी चालू कर रखी है। मैंने गुरुदेव के साहित्य में कई जगह पढ़ा था कि मनुष्य को भौतिक घड़ी से भी ज़्यादा अपनी जैविक घड़ी पे विश्वास करना चाहिए। मुझे बिल्कुल मेरे हर काम के लिए आप घड़ी मिला सकते हो, खाना पीना, जोगना, घूमना फिरना, सुबह का शाम तक का। तो करीबी मान करके चलो भैया कि आज पचपन साल की उम्र है और गुरु कृपा से और जीवन जीने की पद्धति के कारण पाँच पैसे के भी कोई दवा नहीं, कोई रोग नहीं, कोई कष्ट नहीं। इस धरती पे मेरा खुद का मकान नहीं, बैंक में पैसा नहीं, मेरा कोई उत्तराधिकारी नहीं। जो भी कुछ जीवन में करोड़ों रुपया कमाया, सब कुछ मिशन के लिए, प्रकृति के लिए, गायों के लिए, गरीब कन्या और बच्चों के लिए समर्पित कर दिया। और अंतिम सांस तक के लिए मिशन और केवल मिशन, रक्त के आखिरी बूंद पे आपको लिखा हुआ मिलेगा युग निर्माण योजना। ये भाव से जीते यार भैया।
जी बाबू जी, एक युवा भाई का एक और क्वेश्चन है कि आपने जो विधियां आज बताई हैं, क्या वो हमें गुरुदेव की किसी पुस्तक में मिल सकती हैं?
मिलेगी जीवेम सरदम सततम और चिकित्सा पद्धतियों के विविध आयाम, ये दो वांगमय खंड है, इसमें सारा मिल जाएगा।
जी, एक हमारे युवा भाई का एक क्वेश्चन और है कि मैं ऑफिस में कभी भी जाता हूँ तो दोपहर के बाद में मुझे आलस बहुत आता है। ये मेरे खान-पान की नियमित दिनचर्या है या फिर मेरी अ, या, या, या मुझमें कमजोरी का एहसास है?
ये कमजोरी का एहसास नहीं है, आपका पृथ्वी तत्व बढ़ रहा है। आपको अग्नि तत्व और प्राण तत्व बढ़ाने के लिए कपाल भाती करना चाहिए। 5 मिनट की रोज पंचगव्य घृत नाक में डाल करके, और एक 8 दिन में ही आप देखेंगे न आलस आएगी, न बग्गासी आएगी, न नींद आएगी।